पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने जेल से देश के नाम लिखी चिट्ठी, पीएम मोदी पर साधा निशाना। चिट्ठी में लिखा कि प्रधानमंत्री का कम पढ़ा लिखा होना देश के लिए खतरनाक है। सिसोदिया ने आरोप लगाया है कि पीएम मोदी शिक्षा का महत्व नहीं समझते हैं और पिछले कुछ सालों में उन्होंने देश भर में साठ हजार स्कूल बंद किए हैं। क्या एक कम पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री आज के युवा के सपनों को पूरा कर सकता है? मनीष सिसोदिया ने आगे लिखा कि पीएम जब यह बात कहते हैं कि गंदी नाली से गैस निकालकर चाय बनाई जा सकती है, तब मेरा दिल बैठ जाता है। देश में कोरोना फिर पसार रहा है पैर, 24 घंटे में 6050 केस आए सामने। देश में एक दिन बाद कोरोना के 5335 नए मामले आए थे। वहीं अगर राजधानी दिल्ली की बात की जाए तो वीरवार को 606 कोरोना के मामले सामने आए और एक मरीज की मौत हुई। लगातार बढ़ रहे कोरोना के केसों को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया समीक्षा बैठक करेंगे। सीबीएसई करने जा रहा है दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के पैटर्न में बड़ा बदलाव, बोर्ड की ओर से दी गई जानकारी। अगले साल की सीबीएसई बोर्ड परीक्षाओं में एमसीक्यू आधारित प्रश्नों के ऊपर किया जाएगा ज्यादा फोकस, वहीं शॉर्ट एवं लॉन्ग आंसर वाले प्रश्नों का वेटेज कम किया जाएगा। हालांकि यह बदलाव केवल अगले सत्र के लिए हो सकते हैं। उसके बाद नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क शुरू होगा, जिसके तहत बोर्ड परीक्षाओं में व्यापक सुधार होंगे। आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा और परिणीति चोपड़ा की रिलेशनशिप की खबरें इन दिनों काफी सुर्खियां बटोर रही हैं। इसी बीच उनकी सगाई की खबरें भी लगातार सामने आ रही हैं। रिपोर्ट में यह भी है कि राघव चड्ढा और परिणीति चोपड़ा की इंगेजमेंट एक प्राइवेट अफेयर होगा, इसमें बहुत कम लोग बुलाए जाएंगे। ऐसा कहा जा रहा है कि राघव चड्ढा और परिणीति चोपड़ा की लव स्टोरी पंजाब में शुरू हुई, जब परिणीति वहां एक फिल्म की शूटिंग कर रही थी। राघव और परिणीति को पहले लंदन और फिर मुंबई में एक साथ स्पॉट किया गया। परिणीति और राघव कॉलेज में एक साथ पढ़ा करते थे और तब बहुत अच्छे दोस्त थे। अब खबरें तो लगातार सामने आ रही हैं, लेकिन परिणीति और राघव में से किसी ने भी इन सभी खबरों को लेकर कोई कंफर्म नहीं किया है। कोलकाता नाइट राइडर्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को इक्यासी रनों से दी मात। आईपीएल मुकाबले में 205 रनों के टारगेट का पीछा करते हुए आरसीबी प्रेशर में दिखी और नियमित अंतराल में विकेट गंवाए। कोलकाता नाइट राइडर्स की मौजूदा सीजन में यह पहली जीत है। इसी के साथ ही आज भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ में सनराइजर्स हैदराबाद और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम के बीच खेला जाएगा।
ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।